राश्टिये सोयम सिवक संग है रेनु सागर नगर की तरब से स्यो मंदिर ककरी रहटा पर भूमि संद्छन हेत भूम पूजा एयों गौ समवर्धन हेत गोपूजा का आयोजन किया गया इस उसर पर स्यो मंदिर ककरी रहटा में जनसैलाब भूमर पड़ा लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग और कोरोना गाइडलाइन के अनसार बिधी विधान से भूमि पूजन आवरंगो पूजन हुआ सभी किसान परिवार अपने अपने खेतों से मिट्टी लाए और सबतनीक यजवान बनकर फिर विधान से पूजन अर्चन किया सभी लोग धर्ती माता की जय, गव माता की जय, भारत माता की जय का उद्गोस करते हुए भूमि सन्रचन के समर्थन में सपत ग्रहन किया और रसाइनीक खादों का प्योग ना करने और जैविक खेती के महत पर जोड़ दिया राष्टिय स्वयम सेवक संखरेन कूठ जिला के बौधिक प्रमुख आदरनिय असोक कुमारुपा ध्याय ने गव समवर्धन और भूमि सन्रचन हेतु आये किसानों की प्रसंसा करते हुए गव समवर्धन और रसाइनीक खादों द्वारा की जाने वाली किरसी के दोसों को बताते हुए जैविक खादों के महत्तों और उसके खेतों के लिए कितना उपयोगी है इसके महत्तों को बताया खेतों की उरवर्धा सक्ति बढ़ाने के लिए जैविक खादों का प्रचलन बढ़ाने के लिए इस प्रकार का कारी करम आयोजद किया जा रहा है गाय हमारी मा प्रते बद्धायों को देवता मानते हैं। स्यामकिसोर, पासवान ककरी ग्रामपरधान, राम विलास दुबे, सप्त सनी बिनोत तिवारी, रेलवे सप्तनीक लालसा, राम सप्तनीक, सीतला प्रशाद धुबे, सप्तनीक और बहुत सारी महिलायें थी। बेरो रपोर्ट, CTP24 News.